आज मैं आप सभी के लिए रेडी मसाले पैकेट वाला पाँच मिर्ट में बनने वाला मश्रूम पास्ता की रेशीपी लेकर आई हूँ तो चलिए देखते है रेडी मसाले वाला पाँच मिर्ट में बनने वाला मश्रूम पास्ता की तरह बनाते है यह देखते है रेडी मसाले वाले पैकेट का मश्रूम पास्ता बनाने के लिए हमें इन इनची जो क्या आउशकता है एक रेडी मसाले वाला मश्रूम पास्ता पैकेट इस तरह का रेडी मसाले वाला मश्रूम पास्ता का पैकेट आपको कोई भी मौल में आसानी से मिल जाएगा एक ग्लास या आवशक्तन उसर पानी तो चलिए रेडी मसाले वाले पैकेट का मश्रूम पास्ता बनाते हैं सबसे पेले इस तरह पास्ता के पैकेट को खोल दीजिए और इस खोले वे पास्ता पैकेट में इस तरह का एक मसाले वाला छोटा पैकेट है अब निकाले वे इस चोटे मसाले रेपाकेट को इस तरह खोल दीजीए. अब ग्यास पर मिल्याम आज पर एक कड़ए रग दीजीए. और ग्यास पर रखे वे इस कड़ए को थोड़ा गरम होने दीजीए. जैसे ही पानी गरम हो जाय तब इस गरम पानी में खोले वे पैकेट का पास्ता डाल दीजिए और इस गरम पानी में डाले हुए इस पास्ता को अच्छे से इस्तर मिक्स कर लीजिए लेकिन द्यान रखना पास्ता में पानी इतना ही डालना कि पानी थोड़ा पास्ता के उपर आ जाए और पास्ता थोड़ा पानी में डुबे जैसे ही पास्ता का पानी कम हो जाए तब इस पास्ता को देख लीजे कि पास्ता असानी से तूट रहा क्या देखिए इस तरह पास्ता असानी से तुपना चाहिए अब इस पास्ता में पैकेट वाला तैयार मसाला डाल दीजिए और इस डाले हुए मसाले को इस पास्ता में अच्छे से मिक्स कर लीजिए पास्ता में डाले हुए इस मसाले को पास्ता में डाला हुआ पानी पूरा खत्म होने तक इस मसाले को पास्ता में अच्छे से मिक्स कर लीजिए अगर आपने मेरे कुकिंग विसविता इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो सब्सक्राइब जरूर कीजिए और पास इमें दिये हुए बेल आइकन को प्रेस कीजिए जिससे मेरी नई विलियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहेगी तो देखिए इस तरह तयार मसाले वाले पैकेट का मश्रूम पास्ता बन कर तयार हो चुका है अब इस बनाय हुए पास्ता को एक प्लेट में निकाल दीजिए तो मिलते हैं अगली एक और नई रेसिपिके साथ तयार मसाले वाला मश्रूम पास्ता के रेसिपिके विडियो को देखिडे के लिए आपका धन्यवाद ठेंक्यू